How to add bank account in Google Pay application in 2024। तो गाइस 2024 में स्टेप एंड प्रोसेस को कैसे अप्लाई करना है और अगर आप गाइस गूगल पे एप्लीकेशन को अगर आप यूज़ कर रहे हो और इसमें आप Bank Account डिटेल को ऐड करना चाहते हो तो आप कैसे इस प्रोसेस को अप्लाई कर सकते हो। टू बी ऑनेस्ट गाइस, आज की डेट में जो पॉपुलर एप्लीकेशन है जैसे कि फ़ोन पे, पेटीएम, इन दोनों एप्लीकेशन के कंपेयर में आपको ज़्यादा सेफ्टी, ज़्यादा सिक्योरिटी, पेमेंट का मोस्टली सक्सेसफुल ट्रांजेक्शन वो आपको गूगल पे एप्लीकेशन में काफ़ी ज़्यादा बेटर लेवल पर देखने को मिलेगा। और यहाँ पर गाइस अगर आप देखोगे मोस्टली केसेस में फ़ोन पे, एटीएम जो एप्लीकेशन होती है कुछ जगह पे सपोर्ट करते हैं, कुछ जगह पे सपोर्ट नहीं करते। तो लेकिन जो गूगल पे एप्लीकेशन है गाइस ये ओवरऑल इंडिया में हर जगह पे यूज़ किया जाता है और ये प्लेटफॉर्म काफ़ी ज़्यादा सेफ एंड सिक्योर है। और इसमें जब भी आपका जो अकाउंट जब भी आप इसमें ऐड करते हो तो आपको गूगल पे का जो सेफ्टी एंड सिक्योरिटी फीचर है वो बहुत ही ज़्यादा एडवांस लेवल का है। तो आपके जो डिटेल्स है वो लीक्स होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम है, मोस्टली केसेस में पॉसिबल ही नहीं है। तो अगर यहाँ पर आप गूगल पे एप्लीकेशन को फर्स्ट टाइम आप यूज़ कर रहे हो और आपको नहीं पता गूगल पे एप्लीकेशन में आपको Bank Account कैसे ऐड करना है, तो यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताऊँगा। यहाँ पे गाइस जब भी आप इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल करते हो इसमें आपको रजिस्टर्ड करना पड़ता है। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब भी आप इसमें रजिस्टर्ड करो, जब भी आप अपना अकाउंट यहाँ पे क्रिएट करो, तो यहाँ पर गाइस सबसे पहले आपको जो मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर आपको इसमें वही ऐड करना है जो आपका बैंक में लिंक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो अगर आपका बैंक में मोबाइल नंबर दूसरा है और आप गूगल पे एप्लीकेशन में मोबाइल नंबर दूसरा ऐड कर रहे हो अलग, तो ऐसे में आपका वेरिफिकेशन फेल हो जाएगा। बैंक में जो आपका नंबर है वही नंबर आपका गूगल पे एप्लीकेशन से यूज़ करके आपको रजिस्टर्ड करना है, तो ही आपका जो बैंक वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस है वो आपका प्रॉपर तरीके से कंप्लीट होगा। ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो जैसे आप अपना मोबाइल नंबर डाल के इंटर करोगे आपको ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल से आप इंटर करोगे आपको गूगल पे एप्लीकेशन का जो अकाउंट है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपको सिंपल सा जाना है यहाँ पर प्रोफाइल के ऑप्शन पे। प्रोफाइल ऑप्शन पे जाने के बाद आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर गाइस आपको Bank Account डिटेल ऐड करने का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। You can see setup your payment money आपको, तो यहाँ पर आपको इस पर सेटअप करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको बैंक्स दी जाएगी। आपको वो बैंक सिलेक्ट करना है जो आपका परमानेंट बैंक है जिसमें आपने अकाउंट क्रिएट किया। जैसे कि मेरा है गाइस यहाँ पर एच डी एफ सी, तो मैं यहाँ पे H D F C bank select करूँगा। और उसके बाद जब भी आप इस प्रोसेस को करो तो मेक श्योर आपको अपने घर का जो होम वाईफाई उसे बंद करना है और आपको अपने मोबाइल का जो इंटरनेट डेटा है उसे आपको ऑन रखना है। दूसरी बात, आपके मोबाइल में एटलीस्ट जो मोबाइल सिम कार्ड है गाइस उसमें आपका एटलीस्ट पाँच रुपये तक का बैलेंस होना चाहिए। तो आपका गाइस यहाँ पे मोबाइल में एटलीस्ट बैलेंस होना चाहिए, because जब भी आप यहाँ पे मोबाइल नंबर को वेरीफाई करते हो अपने बैंक से तो यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर से एक रुपया माइनस होता है, एक मैसेज जाता है बैंक में। तो ऐसे में गाइस आपके मोबाइल में एटलीस्ट पाँच रुपये तक का बैलेंस होना चाहिए, because अगर बैलेंस नहीं होगा तो आपका बैंक का वेरिफिकेशन नहीं होगा। और उस वक्त आपको अपने मोबाइल का ही इंटरनेट डेटा ऑन करना है, कोई भी होम वाईफाई आपको ऑन नहीं करना है। उसके बाद आप जैसे बैंक सेलेक्ट करते हो तो आपको बैंक ऐड का ऑप्शन आएगा, आपको कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर गाइस आपके बैंक का वेरिफिकेशन हो रहा है। तो जब ये प्रोसेस होगा तो उस वक्त आपको मोबाइल का डेटा ही ऑन रखना है। इस चीज़ को मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ। अब यहाँ पर जब तक वेरिफिकेशन हो रहा है आपको बैक नहीं जाना, आपको इसी तरीके से आना है और जैसे आप आओगे तो उसके बाद आपका जो बैंक है वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा।
तो यहाँ पर देखो कि मेरा बैंक जो है वो यहाँ पर प्रॉपर तरीके से ऐड हो चुका है। जैसे आपका बैंक ऐड होगा उसके नीचे आपको एक ऑप्शन आएगा सेट यूपीआई नंबर, इस पर आपको टैप करना है और यहाँ पर आपको 4 डिजिट का एक यूपीआई पिन आपको सेटअप करना है। मैंने यूपीआई पिन ऑलरेडी सेटअप किया था, इसलिए यहाँ पर मेरा जो यूपीआई है वो ऑटोमेटिकली सेटअप हो जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे तो मेरा जो बैंक है वो यहाँ पर ऐड हो चुका है, you can see right here. तो मेरा बैंक यहाँ पर ऐड हो चुका है। उसके बाद आप चाहते हो एक और बैंक अगर आपको ऐड करना है तो वो भी आप ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने एच डी एफ सी को ऐड किया, तो अब यहाँ पर मैं एक और बैंक ऐड करूँगा। इसके लिए मैं यहाँ पे आई सी आई सी आई बैंक को ऐड करूँगा। मेरा दो बैंक है तो दोनों बैंक को मैं अपने गूगल पे से लिंक करता हूँ। तो यहाँ पे मैं ऐड ऑप्शन पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मेरा जो आई सी आई सी आई बैंक है वो भी यहाँ पर लिंक हो जाएगा। तो यहाँ पर भी अभी बैंक का वेरिफिकेशन हो रहा है। जब भी आप बैंक ऐड करते हो तो यहाँ पर आपको ऐसा ऑप्शन आता है। उसके बाद आपको यूपीआई जो है वो आपको इंटर करना पड़ता है। तो यहाँ पर मेरा यूपीआई आईडी ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, इसलिए यहाँ पर यहाँ पर यह वाला ऑप्शन आता है बिकॉज मैंने यूपीआई आईडी ऑलरेडी क्रिएट किया है गूगल पे में। तो जब भी आप यूपीआई आईडी ऑलरेडी अगर आप क्रिएट किए होते हो तो आपको यहाँ पर इस टाइप का एरर आता है बिकॉज मैंने यहाँ पर ऑलरेडी क्रिएट किया। लेकिन जब भी आप अगर आपका यूपीआई आईडी क्रिएट नहीं, यूपीआई नंबर अगर आपका एंट्री नहीं, तो जब भी आप बैंक डिटेल ऐड करते हो तो नीचे आपको यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन आता है, उस पर आपको टैप करना है और उसके बाद यूपीआई नंबर आपका सेट हो जाएगा। 4 डिजिट का आपको यूपीआई पिन सेट करना है, दैट्स इट. उसके बाद यहाँ पे देखोगे तो मेरा जो बैंक है वो यहाँ पर ऐड हो चुका है, यू कैन सी. और अगर आपको यूपीआई नंबर अगर आपको देखना तो यहाँ पर आपको यूपीआई आईडी, यूपीआई नंबर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, दैट्स इट. तो जैसे कि सब बैंक अकाउंट डिटेल को आप यूपीआई में यानी कि गूगल पे में ऐड करते हो तो आप अपने बैंक अकाउंट का बैलेंस भी यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर सबसे पहले H D F C bank पे टैप करता हूँ और यहाँ पर आपको नीचे की तरफ ऑप्शन देखने को मिलता है चेक बैलेंस का, इस पर अगर आप टैप करते हो तो यहाँ पर आप अपना बैंक बैलेंस आप चेक कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे 4 डिजिट का अपना यूपीआई पिन यहाँ पर एंटर करना पड़ता है। उसके बाद आपको ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है तो आपका बैंक अकाउंट का जो बैलेंस है वो भी आपको यहाँ पर शो करता है। जैसे कि मेरा भी इस बैंक अकाउंट में पाँच सौ तीस रुपये का बैलेंस है। तो इस तरीके से आप अपना बैंक अकाउंट का बैलेंस भी ईजिली चेकआउट कर सकते हैं इस गूगल पे एप्लीकेशन का यूज़ करके। So that's is all about. इसी तरीके से गाइस आपको गूगल पे में अपने बैंक अकाउंट डिटेल को ऐड करना है। So this will help you in 2024 and 2025।